Qashqai 2006 में लॉन्च हुई थी और ये 2022 का थर्ड जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ पेट्रोल में आएगी और रेंज शुरू होगी लगभग 25 लाख रुपीस से। इसकी इंडिया में भी टेस्टिंग चल रही है और जुलाई 2023 में ये लॉन्च हो सकती है। ईरान में रहने वाली qashqui ट्राइब से लिया गया है इस कार का नाम। जे ट्वेल्व कोड नेम इस जनरेशन qashqui का। 1999 में nissan के सीईओ कार्लेस गोन के इंस्ट्रक्शन पे qashqui को डेवलप किया गया था। इसमें 12 वोल्ट का advanced lithium ion battery system ALIS mild hybrid system है, टॉर्क असिस्ट और ज़्यादा एवरेज के लिए। इसकी यूके में असेंबली होती है। ऑल व्हील ड्राइव और ई पावर हाइब्रिड सिस्टम का भी ऑप्शन मिलेगा। हैचबैक और एसयूवी का मिक्स है qashqui. सेफ्टी के लिए यूरो एनकैप ने पाँच में से पाँच स्टार्स दिए हैं qashqui को। काफ़ी फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन है। 2023 के मिड में ये लॉन्च हो सकती है। और ये LED fog light, front sensors, V motion grille, Nissan का लोगो, फ्रंट कैमरा, एयर कर्टन और ये है automatic LED headlight, adaptive driving beam, auto levelling और एलईडी डीआरएल के साथ। qashqui की ब्रांडिंग, बोनेट पे डिज़ाइन, रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं, ग्लास रूफ है, रूफ रेल्स हैं, shark fin antenna, electrically adjustable auto folding heated outside mirrors हैं, एलईडी टर्न इंडिकेटर, टिल्टिंग और मेमोरी के साथ। 20 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील, 17, 18 और 19 इंच अलॉयज और 17 इंच के स्टील व्हील्स का भी ऑप्शन है। आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। अलॉयज के बीच में nissan का लोगो। ये मैग्नेटिक ब्लू कलर आप देख रहे हैं, white, grey, silver, red, burgundy और ब्लैक कलर का भी ऑप्शन आएगा। डुअल टोन में ब्लैक रूफ कलर का ही ऑप्शन मिलेगा। यूवी और इंफ्रारेड कट ग्लास है। Rear sensor, reflector, exhaust tail pipe, तीन ड्राइव मोड्स मिलेंगे, स्पोर्ट, स्टैंडर्ड और इको। qashqui की बैजिंग, nissan का लोगो और ये है LED tail light, rear wiper washer के साथ, high mount stop lamp, spoiler. Renault Nissan के common module family CMF CD platform पर बनी है qashqui, जिसपे X-Trail, Sentra, Pulsar, Mitsubishi Outlander, Townstar, Mercedes Benz T class, Renault Austral, E Space, Kadjar और कोलियोस भी बने हैं। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ आपको मिलेगी 436 लीटर की boot space. Rear seat fold करने पर 1379 लीटर की स्पेस बन जाएगी। साइड में भी स्पेस, लाइट है, इधर भी लाइट है।
थोड़ी स्पेस यहाँ पे भी, और ये स्पेयर व्हील, यहाँ पर भी स्पेस। वन टच से ही क्लोज हो जाएगा बूट। और यहाँ से भरेंगे पेट्रोल, कैपलेस फ्यूल फिलर है। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोलकर देखते हैं। टेन स्पीकर्स का बोस साउंड सिस्टम मिलेगा qashqai में। नीचे bottle holder, speaker, one touch power windows हैं, थोड़ी स्पेस। और ये है quilted leather upholstery, fabric upholstery का भी ऑप्शन आएगा। Sixty forty split folding rear seats हैं, दो यूएसबी पोर्ट, दो एसी वेंट, सीट के पीछे पॉकेट्स मिलेंगे,
Of a car that is a premium end Qashqai within the
ग्लास रूफ है, हैंडल बार, रीडिंग लाइट।
doesn't open, no.
और ऐसे दिखता है डैशबोर्ड, हीटेड स्टीयरिंग है। आइए ड्राइवर साइड डोर खोलकर देखते हैं। यहाँ पर भी डोर पे नीचे स्पीकर है, काफ़ी स्पेस दी गई है। पावर विंडो के कंट्रोल्स, ओ के कंट्रोल, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं, बॉटल होल्डर, स्पीकर। आगे इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स मिलेंगी, four way electric lumbar support, memory, heating और मसाज फंक्शन के साथ।
But let me tell you, once I
Adjustable headrest, tilt और टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग है,
door, well, is a stunning piece in this car.
पेडल्स, बोनेट खोलने का लीवर, बूट खोलने का बटन, लाइट के control, steering assist, auto start stop button, AC vent, armrest के अंदर दो यूएसबी पोर्ट, काफ़ी स्पेस, दो ग्लास होल्डर हैं।
Space uh, in terms back, uh, you well, my height is five
पैसेंजर सीट पे भी डोर लॉक अनलॉक करने के बटन हैं, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं, शानदार डिज़ाइन। और ये ड्राइव मोड सेलेक्टर, और ये है Xtronic CVT automatic transmission, six speed manual transmission का भी ऑप्शन है।
leg room, the thigh support and everything.
Auto hold electric parking brake, wireless charger, engine start stop button, twelve volt का पोर्ट।
And over here you've got AC vent at the front for the rear passengers. You've got here as well. Type A, Type C, both are present.
और ये है automatic dual zone climate control AC pollen filter के साथ।
In terms of space, well, this is a spacious car. Two, two people at the back can sit comfortably.
हीटेड स्टीयरिंग का बटन है,
You've got an armrest with two cup holders over here. And uh, I don't
हीटेड विंड स्क्रीन का बटन है, दो एसी वेंट
have much trouble sitting at the overall uh, interior of the car.
और ये इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स। और ये है 12.3 इंच का निसान कनेक्ट इंफोटेनमेंट, सपोर्ट करेगा FM, radio, wireless Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, USB, navigation, Google Map services और वर्चुअल पर्सनल असिस्टेंट। और ये शानदार डैशबोर्ड के फिनिश, 10.8 इंच का हेड अप डिस्प्ले है, बोस के स्पीकर्स हैं।
ग्लोव बॉक्स काफ़ी space, passenger side vanity mirror light के साथ, auto dimming rear view mirror, reading lights, emergency SOS का बटन है। और ये है fixed glass roof electric sunshade के साथ, driver side vanity mirror light के साथ। और ये है electric speed sensitive leather wrapped power steering. ये वॉल्यूम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल, निसान का लोगो, ये फ़ोन वॉइस और cruise control, paddle shifter, wiper के कंट्रोल, लाइट के कंट्रोल, स्टेयरिंग एडजस्टमेंट। और ये है 12.3 इंच का डिजिटल टीएफटी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा RPM, speed, gear shift indicator, blind spot. आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पेट्रोल इंजन। तो ये है 1300 CC inline four cylinder turbocharge Nissan HR13 DDT petrol engine, 12 volt lithium ion battery, mild hybrid system के साथ। 155 हॉर्स पावर है, 270 एनएम टॉर्क है, 0 से 100 की स्पीड पकड़ेगी 9.2 सेकंड्स में, 200 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है और 18 का एवरेज मिलेगा 55 लीटर के फ्यूल टैंक से। पेट्रोल में एक और इंजन का ऑप्शन है, 1500 CC inline 3 cylinder Nissan KH5T e power petrol engine, 2 kilowatt hour lithium ion battery के साथ। उसकी होगी 187 हॉर्स पावर, 330 एनएम टॉर्क, 0 से 100 की स्पीड पकड़ेगी 7.9 सेकंड्स में, 169 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड और 18 का एवरेज। तो कैसे लगी आपको Nissan Qashqai, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.